कार्यकर्ता भाई ग्रामीण पृष्ठभूमि के हैं, जो गाँव से आए हैं, उनको भी स्वदेशी आंदोलन चलाना है। उनको स्वदेशी आंदोलन क्या चलाना है? अपने गाँव में विदेशी कंपनियों की सबसे ज़्यादा बिकने वाली जो चीज़ है, वो है रासायनिक खाद, जिसको हम यूरिया कहते हैं, डीएपी कहते हैं, सुपर फॉस्फेट कहते हैं, और रासायनिक कीटनाशक, जिसको एंडोसल्फान कहते हैं, मेलाथियान कहते हैं, पैराथियान कहते हैं, बेंजीन हेक्साक्लोराइड कहते हैं। तो ये विदेशी कंपनियों के कीटनाशक और रासायनिक खाद, ये किसानों के बीच में सबसे ज़्यादा खरीदी जाती है। और एक साल में चार लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए की खरीदी जाती है रासायनिक खाद और कीटनाशक। माने हमारे किसान हर साल रासायनिक खाद और कीटनाशक खरीदकर विदेशी कंपनियों को चार लाख अस्सी हज़ार करोड़ रुपए दे रहे हैं, ये भी हमको बचाना है। तो क्या करना है? किसानों को जब समझाना है जाकर गांव-गांव में कि भैया ये रासायनिक खाद विदेशी है, ये मत डालो। तो किसान पूछेगा क्या डालें? तो उससे कहो गोबर की खाद डालो, ये रासायनिक खाद मत डालो। तो किसान पूछेगा जी गोबर की खाद में फ़ायदा कम है, रासायनिक खाद में फ़ायदा ज़्यादा है। तो उसको बड़े प्रेम से समझाना है कि गोबर की खाद में ही फ़ायदा ज़्यादा है, रासायनिक खाद में फ़ायदा तो बहुत कम है, क्योंकि रासायनिक खाद बहुत महँगी मिलती है। पहले एक कट्टा रासायनिक खाद मिलती थी सत्तर रुपए में, अब एक कट्टा रासायनिक खाद मिलती है पौने तीन सौ रुपए में, तीन सौ रुपए में, साढ़े तीन सौ रुपए में, और कभी कभी ब्लैक हो जाए तो पांच सौ रुपए में यूरिया। और हर साल कीमत बढ़ती जाती है। क्यों? क्योंकि ये रासायनिक खाद बनती है उन वस्तुओं से जिनको पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स कहा जाता है, और सारे पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जिसको नेफ्था कहते हैं वो विदेशों से आता है, इसका पैसा पूरा विदेश में जाता है। किसानों को समझाइए ये कि बहुत महँगी पड़ती है। और इसकी महँगाई पता है दूसरी क्या है? एक बार आपने खेत में एक कट्टा यूरिया डाल दिया तो अगली बार दो कट्टा डालना पड़ेगा, दो बोरे डालना पड़ेगा, और एक बार दो बोरे पड़ गया तो अगली बार तीन बोरे डालना पड़ेगा, एक बार तीन पड़ गया तो फिर चार डालना पड़ेगा। हर बार बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, बढ़ता ही जाता है, खर्चा बढ़ता जाता है। और मालूम है रासायनिक खाद बहुत गर्म होता है। गर्म रासायनिक खाद यूरिया डीएपी आप डालते हैं, मिट्टी पूरी चटक जाती है गर्मी के कारण, तो पानी ज़्यादा देना पड़ता है। गोबर की खाद लगा के खेती करें तो गेहूँ की फसल लेने में तीन पानी लगता है। यूरिया डीएपी डालकर अगर गेहूँ की खेती करें तो पांच छह बार पानी लगाना पड़ता है, पानी का खर्चा बढ़ जाता है।
और पानी का खर्चा बढ़ेगा तो पानी तो ज़मीन में से ही निकालना पड़ता है। ज़मीन से ज़्यादा पानी निकाल के आप खेतों में डालते रहेंगे तो पानी का तल नीचे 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 होता चला जाता है। पहले पानी 25-30 फुट पे मिलता था, अब पानी 900 फुट तक नहीं मिलता खेतों में। तो किसानों को समझाइए कि यूरिया डालने से बड़ा भारी नुकसान है। एक तो हर साल खाद की मात्रा बढ़ानी पड़ती है, खर्चा बढ़ता है। दूसरा, हर साल पानी की मात्रा बढ़ानी पड़ती है, वो खर्चा बढ़ता है। और जहाँ पानी निकालने के लिए बिजली नहीं है, वहाँ डीजल पंप चलाना पड़ता है, तो डीजल का खर्चा बढ़ता है और डीजल कभी भी महँगा होता रहता है। एक जमाने में सात रुपए लीटर मिलता था डीजल, अब पैंतीस रुपए लीटर, दो चार दिन के बाद ये चालीस रुपए लीटर होने जा रहा है। फिर हो सकता है साल डेढ़ साल में सौ रुपए लीटर हो जाए। किसान कहाँ जाएगा, मर जाएगा वो तो डीजल का खर्चा करते करते। और फिर एक और नुकसान होता है कि ये यूरिया डीएपी जब हम खेत में डालते हैं तो मिट्टी में ये केमिकल घुल जाते हैं और मिट्टी में घुल गए तो पौधे की जड़ में आ जाते हैं, पौधे की जड़ से पौधे के तने में आ जाते हैं, पौधे के तने से पौधे के फल में आ जाते हैं, पौधे के फल में आ जाते हैं तो फिर वही फल हम खाते हैं, हमारे शरीर में आ जाते हैं। और हमारे शरीर में अगर ये जहर आ गया तो हमारी माताएँ तो पूतना हो जाती हैं। आपने पूतना की कहानी सुनी? कृष्ण भगवान को जहर पिलाने के लिए आई थी। आज हमारी माताओं के दूध में जहर आ चुका है। अपने अपने बच्चों के लिए वो पूतना की स्थिति में है आज। हमारे देश की कई संस्थाओं ने माताओं के दूध का परीक्षण करवाया है तो माताओं के दूध में वो सारे केमिकल हैं जो यूरिया में हैं। माताओं के दूध में वो सब केमिकल हैं जो कीटनाशक दवाओं में हैं, क्योंकि भोजन हम कर रहे हैं, भोजन के साथ वो शरीर में जा रहे हैं। और यही केमिकल हैं जो आपको कैंसर पैदा करवा रहे हैं, जो आप में डायबिटीज़ दे रहे हैं, जो आप में हाई ब्लड प्रेशर दे रहे हैं, हाइपरटेंशन दे रहे हैं। 148 किस्म की बीमारियाँ इन जहरों से पैदा होती है। इसलिए किसानों को समझाओ कि ये यूरिया डीएपी का जहर एक तो विदेशी है, ये बंद करो। दूसरा, ये शरीर को नुकसान देता है, इसलिए बंद करो। तीसरा, ये पैसे का नुकसान करता है, इसलिए बंद करो। तो किसान पूछेंगे भाई क्या करें, तो उनसे कहो गोबर का खाद डालो। अब किसान क्या पूछेगा आपको सबसे पहले, वो कहेगा गोबर के खाद से तो उत्पादन नहीं होता। तो उससे कहो गोबर के खाद से भी उत्पादन बहुत अच्छा होता है, यूरिया डीएपी से जितना नहीं होता उससे तो गो, ज़्यादा गोबर के खाद से होता है। मैं तो पिछले 12-13 साल किसानों के बीच में काम करता रहा महाराष्ट्र और कर्नाटक में। आप आइए वहाँ देखिए, हज़ारों हज़ारों किसानों ने यूरिया डीएपी बंद करके गोबर का खाद डालना शुरू किया है। और जिस किसान के यूरिया डीएपी के खेत में एक एकड़ में 20 से 25 मीट्रिक टन गन्ना होता था। आज उस किसान के खेत में गोबर का खाद डालने से 90 से 100 मीट्रिक टन गन्ना हो रहा है। कम नहीं होता है। जिन किसानों के खेत में यूरिया डीएपी डालने से एक एकड़ में 12 कुंटल गेहूँ होता था, आज उनके खेत में गोबर का खाद डालने से 20 से 22 कुंटल गेहूँ हो रहा है। जिन किसानों के खेत में यूरिया डीएपी डालने से एक एकड़ में ढाई कुंटल कपास होती थी, आज उन किसानों के खेत में गोबर का खाद डालने से सात कुंटल एकड़ का कपास हो रही है। ऐसे एक नहीं, हज़ारों किसान हैं महाराष्ट्र में, कर्नाटक में, थोड़ा अगर चलेंगे तो छत्तीसगढ़ में बहुत किसान है। बारह साल मैंने बहुत काम किया किसानों के बीच जा जाके उनको ये सब सिखाया। गोबर की खाद से उत्पादन ज़्यादा मिलता है यूरिया डीएपी की तुलना। क्यों मिलता है वो जानना चाहिए। बहुत बहुत बढ़िया बात है, जो आप जान लो तो आप किसानों को समझा सकते। गोबर की खाद जब हम खेत में डालते हैं तो होता क्या है? गोबर जो है ना, कई तरह के जीव जंतुओं का भोजन है। यूरिया जो है वो भोजन नहीं, जहर है। आपके खेत में एक जीव होता है जिसको केंचुआ कहते हैं। केंचुआ को किसी दिन पकड़ना और हाथ पे रखना और उसके ऊपर यूरिया डाल देना। दो चार दाने ही यूरिया डालोगे वो तड़पना शुरू हो जाएगा और एक मिनट में मर जाएगा। हम जब खेत में टनों टन यूरिया डालते हैं ना, करोड़ों केंचुए मार डाले हमने यूरिया डाल डाल के। और केंचुए क्या करते हैं? केंचुए मिट्टी को नरम बनाते हैं, पोला बनाते हैं और उपजाऊ बनाते हैं। केंचुए का काम क्या है? ऊपर से नीचे जाना, नीचे से ऊपर जाना। पूरे दिन में वो तीन चक्कर नीचे ऊपर के लगाता है। नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा, फिर नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा। अब केंचुआ ज़िंदा है तो नीचे जाएगा फिर ऊपर आएगा। केचुआ जब नीचे जाता है तो एक रास्ता बनाते हुए जाता है, ऊपर आता है तो दूसरा रास्ता बनाते हुए आता है। तो परिणाम क्या होता है कि ये छोटे छोटे छिद्र जब मिट्टी में वो केंचुए तैयार कर देता है तो बारिश का पानी इन्हीं छिद्रों में से नीचे एक एक बूंद नीचे रिसते हुए तल में जमा होता है। माने वाटर रिचार्जिंग का दुनिया में सबसे ज़बरदस्त काम कोई करता है तो केंचुआ करता है, और यूरिया के कारण ये मर जाता है। इसलिए यूरिया डालना माने किसान के लिए आत्महत्या करने के बराबर है। जिस किसान के खेत में यूरिया डलेगा केचुआ मर जाएगा। केचुआ मरा तो मिट्टी में ऊपर नीचे कोई जाएगा नहीं, तो मिट्टी कठोर होती जाएगी, कड़क होती जाएगी। मिट्टी और रोटी के बारे में एक सत्य है कि इसको फेरते रहो नहीं तो खत्म हो जाती है। रोटी को फेरना बंद करो जल जाती है, मिट्टी को फेरना बंद करो पत्थर जैसी हो जाती है। मिट्टी को फेरने का मतलब समझते हैं? ऊपर की मिट्टी नीचे, नीचे की मिट्टी ऊपर, ऊपर की नीचे, नीचे की ऊपर, ये केंचुआ ही करता है और कोई नहीं कर सकता।
केचुआ तो किसान का सबसे बड़ा दोस्त है। मैंने इसका हिसाब निकाला था, एक केचुआ साल भर अगर ज़िंदा रहे तो 36 मीट्रिक टन मिट्टी को उठक पटक कर देता है, ऊपर से नीचे नीचे से ऊपर एक केचुआ साल भर में। और उतनी ही मिट्टी को ट्रैक्टर से उलट पलट करना पड़े तो कम से कम 100 लीटर डीजल खर्च होता है और 100 लीटर डीजल 3600 रुपए का आता है। माने एक केचुआ हर आदमी का 3600 रुपए बचा रहा है। ऐसे करोड़ों केचुए हैं, पता सोचो कितने हज़ार करोड़ रुपए बच रहे हैं इस देश में। इसलिए गोबर का खाद डालने से फ़ायदा क्या होता है? रासायनिक खाद डालो, केचुआ मर जाता है। गोबर का खाद डालो, केचुआ ज़िंदा हो जाता है। क्योंकि गोबर केचुए का भोजन है। केचुए को भोजन मिले तो वो अपनी जनसंख्या बढ़ाता है और इतनी तेज बढ़ाता है कि कोई नहीं बढ़ा सकता। भारत सरकार कहती है, हम दो, हमारे दो, केचुआ नहीं मानता उस बात को। एक एक केचुआ पचास पचास हज़ार बच्चे पैदा करके मरता है। पचास पचास हज़ार। एक जाति का केचुआ तो मैंने देखा, एक लाख पैदा करता है बच्चे, तब मरता है। तो वो एक ज़िंदा है, उसने एक लाख पैदा कर दिए, अब वो एक एक लाख, एक एक लाख पैदा करेंगे, करोड़ों केचुए हो जाएँगे अगर गोबर डालना शुरू किया। और केचुए ज़्यादा होंगे तो मिट्टी फिर उलट पुलट होने लगेगी, मिट्टी में छिद्र बनने लगेंगे। तो बारिश का जितना भी पानी गिरेगा सब मिट्टी में आ जाएगा, और पानी मिट्टी में गया तो नदियों में बेकार नहीं बहेगा, तो बाढ़ नहीं आएगी, तो समुद्र में फालतू पानी नहीं जाएगा, इस देश का करोड़ों करोड़ों रुपए का फ़ायदा हो जाएगा। इसलिए आप किसानों को समझाओ, गोबर की खाद डालो। फिर कुछ किसान कहेंगे, जी, उत्पादन होगा क्या? उनसे कहना, गारंटी मेरी, गारंटी भारत स्वाभिमान ट्रस्ट की। थोड़े दिन में भारत स्वाभिमान ट्रस्ट की तरफ़ से हम किसानों को कहेंगे कि आप बिंदास गोबर की खाद डालो, गारंटी हमारी, एक ग्राम भी उत्पादन कम नहीं होगा। कैसे कम नहीं होगा? डालने का तरीका है। डालने का तरीका क्या है? अभी किसान गोबर कैसे डालते हैं? गोबर डालते हैं, वो घूरा है, घूरा गाँव में कचरा डालने का, वहाँ गोबर इकट्ठा करते हैं। छह महीने, आठ महीने, साल भर वो सूखता रहता है और सूख सूख के उसकी सारी ताकत निकल जाती है। फिर वो सूखा हुआ गोबर हम डालते हैं, इससे उत्पादन ज़्यादा नहीं आता। गोबर को हमेशा गीला डालना चाहिए, ताज़ा डालना चाहिए। गोबर को अगर पानी में घोल के डालो ना तो वही तीन गुना ज़्यादा फ़ायदा करता है। तो किसानों को यह समझाओ कि गोबर को सुखा के खेत में ना डालें, उसको पानी में घोल के डालें। तो कैसे घोलेंगे पानी में, उसका फॉर्मूला लिख लो आप। और जो जो गाँव में जाने वाले कार्यकर्ता है, ये सब किसानों को आप बोलो कितना गोबर डालना है, कितना पानी उसमें मिलाना है, कितने बीघे के लिए काम में लाना है उसको। अब आपको मैं एक मोटी सी बात बता देता हूँ। एक एकड़, एक एकड़ माने ढाई बीघा।
पाँच बीघा नहीं, ढाई बीघा। तो एकड़ ढाई बीघे का हिसाब जोड़कर बताता हूँ। एक किसान को एक बार में एक एकड़ फ़सल के लिए कितना गोबर डालना पड़ेगा? गीला करके डालेंगे तो दस किलो गोबर, बस। दस किलो गोबर, दस किलो गोबर, फिर से सुन लो, दस किलो, ज़्यादा नहीं बोल रहा हूँ, सौ किलो नहीं, दस किलो गोबर एक एकड़ के लिए। डालना कैसे? लिख लो दस किलो गोबर। फिर इसमें चाहिए दस लीटर मूत्र। जिस जानवर का गोबर उसी का मूत्र। गाय का गोबर तो गाय का मूत्र, भैंस का गोबर तो भैंस का मूत्र, बैल का गोबर तो बैल का मूत्र। अब आप बोलोगे गोबर तो इकट्ठा कर लेंगे, मूत्र कैसे इकट्ठा करें? जानवर जो मूत्र देते हैं ना, जहाँ पे आप जानवरों को रखते हो, वहाँ पे पत्थर वत्थर लगा के एक छोटी सी नाली बना लो और उसमें ढाल लगा दो। जितना भी वो पेशाब करेंगे वो नाली में आ जाएगा। नाली के आगे खड्डा खोद दो, वो सारा उसमें जमा हो जाएगा, फिर वो ले लो। और मैं आपको एक अच्छी बात बताता हूँ, जानवरों के मूत्र की कोई एक्सपायरी डेट नहीं है। एक साल, दो साल, तीन साल, पाँच साल, दस साल, बीस साल, पचास साल खराब ही नहीं होता। तो चिंता करने की बात ही नहीं है। तो इकट्ठा होता रहेगा, खड्डे में डालते रहो। तो दस किलो गोबर, दस लीटर मूत्र, ठीक है? फिर इसमें मिलाना है लगभग एक किलो गुड़, आधे से एक किलो गुड़। गुड़ गुड़ तो आप सब जानते हो। एक तो गुड़ होता है जिसको आप खा लेते हो, एक तो गुड़ ऐसा होता है जिसको जानवर खा लेते हैं, और एक गुड़ ऐसा होता है जिसको कोई नहीं खा सकता। गीला गीला, पुराना पुराना, काला काला, वो गुड़ खेत के बहुत काम का है। जो सबसे घटिया गुड़ है, जिसको ना जानवर खा सकते हैं ना आपका, वो खेत के लिए बहुत काम का है। तो वो गुड़ ले लो आधे से एक किलो। गोबर हो गया, मूत्र हो गया, गुड़ हो गया। अब इसमें लगभग एक किलो डालना है दाल का आटा। दाल है ना दाल, अरहर की दाल, मूंग की दाल, उड़द की दाल, चने की दाल, सोयाबीन की दाल, खेसरी खेसारी की दाल, कोई भी दाल, एक किलो उसका आटा। चार चीजें हो गई, गोबर, गोमूत्र, गुड़, दाल का आटा। और इसमें डालनी है एक मुट्ठी मिट्टी। एक मुट्ठी में आधा किलो या पौन किलो तक मिट्टी आती है। मिट्टी कहाँ से लानी है? आपके खेत के आसपास अगर पीपल का कोई पेड़ है, बरगद का कोई पेड़ है, तो उसके नीचे से खोद लो मिट्टी। पीपल के पेड़ के नीचे की या बरगद के पेड़ के नीचे की। पीपल और बरगद के पेड़ के नीचे की ही मिट्टी क्यों खोदना?
आपको मालूम है, पीपल और बरगद के पेड़ हर समय ऑक्सीजन देने वाले पेड़ हैं और ज़्यादा ऑक्सीजन देने वाले पेड़ के नीचे जीवाणुओं की संख्या बहुत होती है। तो पीपल और बरगद के पेड़ के मिट्टी में जीवाणु सबसे ज़्यादा होते हैं, यही जीवाणु खेत को चाहिए। तो मिट्टी ले ली, पाँच चीज़ें हो गई, गोबर दस किलो, मूत्र दस लीटर, गुड़ लगभग एक किलो, दाल का आटा एक किलो और मिट्टी लगभग एक किलो। ये पाँचों चीजों मिला दो, घोल दो। हाथ से घोल लेना, खराब नहीं होंगे हाथ, नहीं तो डंडे से घोल देना। एक ड्रम में घोल लेना, प्लास्टिक के ड्रम में घोल लेना, नहीं तो लोहे के ड्रम में घोल लेना। प्लास्टिक का होगा तो अच्छा, लोहे वाला क्षरण ज़्यादा होता है। अब इसको घोल के पंद्रह दिन रख देना, पंद्रह दिन रख देना। घोलने में तकलीफ़ आए तो थोड़ा पानी मिला देना, ज़्यादा मत मिलाना, थोड़ा ही मिलाना। घोल के पंद्रह दिन रख देना। पंद्रह दिन के बाद ये खाद तैयार हो जाएगा। इस खाद में क्या होगा? करोड़ों करोड़ों सूक्ष्म जीवाणु पैदा हो जाएँगे। वो जो मिट्टी डाली ना, मिट्टी के जीवाणु अगर एक लाख हैं तो पंद्रह दिन में वो सौ करोड़ से ज़्यादा हो जाएँगे। ढक के रख लो तो अच्छा है, छांव में रखना सबसे अच्छा, धूप में बिल्कुल मत रखना। पेड़ के नीचे की छांव में रखना, नहीं तो कोई ऐसी जगह रखना जहाँ सूर्य का प्रकाश ना आता हो। और इस पे कपड़ा बाँध दो, ढक्कन लगा दो, जैसे है ढक लो। अब ये पंद्रह दिन में तैयार हो गया, इसमें करोड़ों जीवाणु तैयार हो गए। अब ये जीवाणु घोल, इसको जीवाणु घोल कहते हैं, इसको खेत में डालना है। डालने से पहले इसमें पानी मिलाना है। और पानी कितना मिलाना है? जितना गोबर था उसका दस गुना पानी, दस गुना कम से कम। सौ लीटर पानी, दस किलो गोबर तो सौ लीटर पानी, और ज़्यादा से ज़्यादा पानी मिला सकते हैं तो दो सौ लीटर। तो सौ से दो सौ लीटर पानी मिला लिया। अब ये पूरा परफेक्ट घोल हो गया। इसको एक एकड़ के खेत में छिड़कना है। जैसे पानी छिड़कते हैं ना मिट्टी दबाने के लिए, ऐसे ही छिड़कना है बस। आप इसको छिड़क देंगे तो ये करोड़ों जीवाणु मिट्टी में पहुँच जाएँगे। तो मिट्टी में जीवाणुओं की संख्या बढ़ती जाएगी और मिट्टी में सारा खेल खेलने का काम जीवाणु करते हैं। आपको मालूम है जीवाणु क्या करते हैं? जीवाणु सारा काम करते हैं। पौधे की जड़ को नाइट्रोजन की ज़रूरत है तो ये जीवाणु उपलब्ध कराते हैं। पौधे की जड़ को कैल्शियम चाहिए तो ये जीवाणु उपलब्ध कराते हैं। पौधे की जड़ को आयरन चाहिए तो ये जीवाणु। माने पौधे को बड़ा होने के लिए जितने भी सूक्ष्म पोषक तत्व चाहिए और फिर वो हमारे शरीर में वास्तव में चाहिए, वो सब इन जीवाणुओं की करामात से ही मिलता है। तो पौधे की जड़ को भरपूर सूक्ष्म पोषक तत्व मिलने लगेंगे, पौधे की बढ़त बहुत तेज होगी और जिस पौधे की बढ़त अच्छी होगी उसका फल अच्छा होगा, जिसका फल अच्छा होगा उसका उत्पादन अच्छा होगा।
अब इसमें समय लिख लो, कितनी बार डालना, कब डालना। सबसे अच्छा तरीका यह होता है कि खेत को जब जोतने की तैयारी करें ना, जोतें, बीज डालने से पहले खेत जुताई होती है ना, खेत जुताई करते ही एक दिन डाल दो, आज जुताई किया कल डाल दो, जुताई करके डाल दो, ये पहली बार, ठीक है। फिर इसके डालने के दो तीन दिन बाद या चार दिन बाद या पाँच दिन बाद बुआई कर दो। है कितना डाल सकते हैं बताया ना, एक एकड़ में जितना तैयार हुआ 200 लीटर वो। तो आपने इसको जोत के एक दो दिन में डाल दिया, फिर बीज बो दो, बीज बोने के 21वें दिन में फिर डाल देना। आज बीज बोया तो ठीक 21 दिन बाद एक बार फिर डाल देना। क्या होता है ना, बीज में से अंकुरण होता है और अंकुरण होने के 21वें दिन तक वो मिट्टी की ताकत से बढ़ता है, फिर 21 दिन के बाद वो सूर्य की ताकत से बढ़ना शुरू हो जाता है, फोटोसिंथेसिस जिसको कहते हैं, प्रकाश संश्लेषण की क्रिया। सूर्य ताप से खाना बनाना शुरू कर देता तो बढ़त तेज हो जाती है। तो और आप मोटी सी एक बात याद रखो कि हर 21वें दिन पे डाल देना। आज डाला, 21 दिन बाद डाला, फिर 21 दिन बाद डाला, फिर 21 दिन बाद डाला। तो एक फसल अगर आप समझ लो चार महीने की है तो लगभग पाँच बार डालना पड़ेगा। कोई फसल छह महीने की है तो सात आठ बार डालना पड़ेगा। आठ महीने की है तो दस एक बार डालना पड़ेगा। अब इसमें खर्चा क्या है? जानवर अगर घर के हैं तो गोबर फोकट का, मूत्र फोकट का, गुड़ मैं कह रहा हूँ सबसे सड़ा हुआ जिसको फेंक देते हैं वो भी फोकट में मिल जाएगा। पानी तो फोकट का है ही, थोड़ा दाल वाल लेना पड़ेगा तो उसका खर्चा आएगा, लेकिन किसान अगर दाल पैदा करता है तो वो भी घर की हो जाएगी। माने खाद बनाने का खर्चा लगभग शून्य आएगा, मेहनत लगेगी, पूंजी में पैसा कम से कम खर्च होगा। और ये खाद जो तैयार होगी इसमें जबरदस्त क्वालिटी है, क्योंकि इसमें कैल्शियम भरपूर, आयरन भरपूर, फास्फोरस भरपूर। क्या क्या इसमें है? गोबर है, गोबर में कैल्शियम है, आयरन है, सल्फर है, सिलिकॉन है, कोबाल्ट है, मैग्नीशियम है, मैग्नीज है, अठारह सूक्ष्म पोषक तत्व हैं जो चाहिए मिट्टी को। फिर गुड़ है, गुड़ में जबरदस्त फास्फोरस है, गुड़ में जबरदस्त कैल्शियम है, फिर मूत्र में ये सब है। तो जो सूक्ष्म पोषक तत्व तो हमें चाहिए वो ही मिट्टी को चाहिए, वो सब इस खाद में भरपूर हैं, यूरिया में नहीं है, डीएपी में नहीं है। यूरिया में कैल्शियम नहीं है, डीएपी में कैल्शियम नहीं है, और कैल्शियम सबसे प्रमुख आधार है मिट्टी के लिए, क्योंकि खेत में कैल्शियम होगा तो पौधे में होगा, पौधे में होगा तो फल में होगा, फल में होगा तो भोजन में होगा, भोजन में होगा तो शरीर में होगा, शरीर में होगा तो हड्डियाँ मज़बूत हड्डियाँ मज़बूत तो शरीर मज़बूत। ये सारा साइकिल इसी कैल्शियम के उस पे है। तो ये तो गोबर की खाद से ही मिलेगा, यूरिया डीएपी से मिलने ही वाला नहीं है। तो किसान को ये समझाइए आप। अब आपको समझ में आ गया हर 21 दिन में डालना है, ज़बरदस्त फ़सल आएगी। पहली बार जब आप डालोगे ना तो किसान थोड़ा झिझक करेगा, उसको भरोसा नहीं है, विश्वास नहीं है, तो उसको कहना कि भाई तुम डालो, नुकसान तुम्हारा नहीं होगा। मैंने बहुत किसानों का हिसाब निकाला है, खराब से खराब खेत में जब गोबर का खाद डालते हैं ना, तो गेहूँ का उत्पादन पहले साल की तुलना में थोड़ा ही कम आता है, लेकिन उत्पादन जितना कम आता है उससे ज़्यादा खर्चा बच जाता है, तो वो बराबर मामला बैठता है। हम यूरिया डीएपी में खर्चा करते हैं हज़ारों रुपए का, तब उत्पादन लेते हैं, यहाँ खर्चा ही नहीं है, थोड़ा उत्पादन कम भी हुआ तो फ़ायदा ही है, नुकसान कुछ नहीं, इसलिए किसी किसान का नुकसान नहीं। और दो तीन साल लगातार आपने डाल दिया तो उत्पादन बढ़ना शुरू हो जाता है, लगातार बढ़ता है। और 10-12 साल में तो कई खेत ऐसे हैं जहाँ उत्पादन सीधे डबल हो जाता है, 100% की बढ़ोतरी हो जाती है। नहीं नहीं, छानने की ज़रूरत नहीं है, ऐसे ही डालो, उसमें जितना कचरा है सब खेत में जाने दो, क्योंकि कचरे में जीवाणुओं की संख्या और तेज़ी से बढ़ेगी, छानने की ज़रूरत नहीं है। अब आप डालोगे कैसे, ये प्रश्न है। तो उसके लिए चार विधि है। पहली विधि ये है कि सीधे डब्बा लो और छिड़काव करो खेत पे, भरो और छिड़क दो, भरो और छिड़क दो। अब कहोगे जी खेत बहुत बड़ा है, ये तो नहीं चल सकता, तो दूसरा तरीका बताता हूं। खेत में पानी लगाते हैं ना, पानी में डाल दो। नाली में से पानी जा रहा है ना, एक टंकी में भर के ये खाद रख दो, उसमें नल लगा दो, टोटी खोल दो, टपक टपक पानी में गिरता रहेगा, खेत में चला जाएगा। ये दूसरा तरीका। तीसरा तरीका ये है कि अगर किसी के घर में जानवरों की संख्या ज़्यादा है तो गोबर ज़्यादा होगा उसके पास, तो थोड़ा सा गोबर तो इसमें इस्तेमाल हुआ, बचे हुए गोबर का क्या करेंगे? तो बचा हुआ गोबर अगर सूखा है तो उसको इसी में डाल देना, पंद्रह दिन के बाद 200 लीटर पानी मिला के, तो वो गोबर भी गीला हो जाएगा। गीले गोबर के लड्डू बना लो और लड्डुओं को खेत में फेंक दो, तो खाद पहुँच जाएगा। और एक तरीका है, खेत में से मिट्टी खोद लो, मिट्टी खोद लो, मिट्टी में ये पूरा घोल मिला दो, मिट्टी गीली हो गई, मिट्टी के लड्डू बना लो, लड्डुओं को खेत में फेंक दो, तो खाद पहुँच जाएगा। तो पानी के साथ दे सकते हैं, छिड़क के डाल सकते हैं, गोबर या मिट्टी को लड्डू बना के डाल सकते हैं। और एक आखिरी तरीका है, स्प्रे मशीन अगर अपने पास है तो उसका आगे से नोजल निकाल दो, नोजल निकाल दो, फिर उससे स्प्रे कर दो। अब इसमें ध्यान ये रखना है कि ये फसल पे स्प्रे नहीं होगा, ये जमीन पे होगा, मिट्टी पे होगा। फसल पे डालने से फायदा नहीं मिलेगा, मिट्टी में डालना है इसको। तो अगर फसल ऊंची है तब कैसे डालेंगे? तब तो पानी लगाओगे तभी डालना सबसे अच्छा है। इसमें एक तरीका ये है कि खेत का मुहाना होता है ना, जहां से पानी घुसता है, वहां एक आदमी को बिठा दो, डब्बा लेके पटक पटकता रहेगा, उसमें पानी के साथ जाता रहेगा और पानी के साथ पूरे खेत में बराबर मात्रा में जाता है और रिजल्ट उसका सबसे अच्छा आता है। और एक तरीका है इसको डालने का, अगर आपके घर में गोबर का वो बनाते हैं ना, क्या कहते हैं उसको, कंडा कहते हैं, उपला कहते हैं, क्या कहते हैं, कंडा उपला जो भी कहते हैं, उसको जलाते हैं, जलाने के बाद राख निकलती है ना, वो राख इकट्ठी कर लो और ये घोल और राख मिला दो और फिर लड्डू बन जाएंगे, फिर खेत में छिड़क दो, तो इसका तो जबरदस्त उत्पादन आता है। क्योंकि जो राख है ना, इसमें कई केमिकल अतिरिक्त हैं जो गोबर और गोमूत्र से भी ज्यादा है। तो ये तरीका समझ में आ गया। हर 21 दिन पे डालेंगे, चार महीने की फसल है तो पांच छह बार डालना पड़ेगा, छह महीने हैं तो सात आठ बार। इसी तरह से पूरी खेती होती रहेगी। गोबर किसी भी जानवर का, गाय का हो, भैंस का हो, बैल का हो, बकरी बकरे का हो, गधे घोड़े का हो, हाथी ऊंट का हो, कोई भी हो, सब चलेगा। मूत्र भी किसी जानवर का, ठीक है, और आधा आधा मिले तो वो भी चलेगा। गाय का आधा ले लिया, भैंस का आधा, किसी के पास गाय नहीं हो, किसी के पास भैंस नहीं हो, एक एक गाय एक एक भैंस, और खेत बड़ा है तो आधा आधा सब मिक्सिंग करके चलेगा। बस एक ही सावधानी रखना कि जो जो गाय का गोबर लो तो वो देशी गाय हो तो अच्छा होगा, जर्सी का फायदा पूरा नहीं करेगा। और जर्सी का ही गोबर है तो उसमें देशी का मिला लेना, नहीं तो कोई फायदा नहीं करेगा। जर्सी गाय है, उसका गोबर है, उसमें देशी गाय का एक दो किलो गोबर मिला लेना, वो वैसे ही काम करता है जैसे सौ किलो दूध में एक चम्मच दही डालो तो पूरा दूध दही हो जाता है। वैसे ही सौ किलो जर्सी गाय के गोबर में एक किलो देशी का डाल दो तो देशी गाय के जीवाणु अपनी संख्या अपने आप बढ़ा लेते हैं। और धीरे धीरे मेरी बात मानो तो जर्सी गाय बेचते जाना, देशी लेते जाना, क्योंकि ये जर्सी गाय के दूध में दम नहीं है। आपको मालूम नहीं है, दुनिया में भारत को छोड़कर जर्सी गाय का दूध कोई देश नहीं पीता। डेनमार्क में सबसे ज्यादा जर्सी गाय है, डेनमार्क वाले दूध ही नहीं पीते।
क्यों नहीं पीते? कैंसर होने की संभावना है जर्सी गाय के दूध से। घुटनों का दर्द तो तुरंत हो जाता है बड़ी बड़ी बीमारियाँ होती हैं। और जर्सी गाय को एक खतरनाक बीमारी होती है, मैड काउ डिसीज। उस बीमारी के चक्कर में दूध भी उसका प्रदूषित होता है। इसलिए जर्सी का दूध दुनिया में कोई नहीं पीता। डेनमार्क की सरकार तो दूध ज़्यादा होने पर समुद्र में फिकवा देती है। आपको सुनकर हैरानी होगी, डेनमार्क में दूध बहुत है। चाय बिना दूध की पीते हैं सबके सब, क्योंकि वो दूध उनको खराब लगता है। तो जर्सी गाय बेच के देशी लेते जाना, भैंस हो तो उसका तो चल जाएगा, बैल का चल जाए। अब एक आखिरी चीज़ और बता दूँ, उसको आप लिख लो। ये तो हुआ खाद। अब किसान कहेगा, कीड़ा लग गया तो कीड़ा लग सकता है ना तो उसका भी एक फॉर्मूला लिख लो। कीड़ा अगर लगता है, कीट लगता है तो उसकी दवा भी हम खुद बना के छिड़क सकते हैं, पैसा खर्च करने की ज़रूरत नहीं। कीड़ा मारने की दवा कैसे बनेगी? 20 लीटर जानवरों का पेशाब ले लो, गाय का, बैल का, भैंस का 20 लीटर, ठीक है? ये एक एकड़ के लिए बता रहा हूँ। फिर इसमें ढाई तीन किलो नीम के पत्ते की चटनी डाल देना। नीम के पत्ते की चटनी। नीम का पत्ता है, पीस के चटनी बना के डाल देना, ढाई तीन किलो। और आकड़ा देखा है, आकड़ा आकड़ा के पेड़ के पत्ते की भी चटनी डाल देना ढाई तीन किलो। आकड़ा, आक कहते हैं आक, कुछ लोग अकौआ कहते हैं उसको। आक, आकड़ा, अकौआ, हाँ वो ही जो हनुमान जी पे चढ़ाते हैं, जिसमें सफ़ेद सफ़ेद दूध निकलता है। और एक तीसरा पत्ता है, सुनो सुनो भाई, एक तीसरा पत्ता है बेशरम। बेशरम जो है ना, अक्सर गाँव में घुसते हैं ना, तो दोनों तरफ़ किनारे किनारे लगा रहता, पान के जैसा पत्ता, बैगनी रंग का फूल आता है, उसमें ना खुशबू होती है ना कुछ होता है, बिना पानी के बिना बीज के होता है, इसलिए बेशरम कहते हैं। तो दो ढाई किलो ले लो। और एक पत्ता है आपके गाँव में अगर मिले तो सीताफल का पत्ता, शरीफा जिसको कहते हैं, सीताफल शरीफा, उसका पत्ता दो ढाई किलो ले लो। और अगर गाँव में मिल जाए ना तो वो घास आती है ना, कांग्रेस घास, उसको चटनी बना के डाल दो दो ढाई किलो। और इसमें थोड़ा सा खूब तीखी लाल मिर्च हो, हरी मिर्च हो, तो वो पीस के डाल दो ढाई तीन सौ ग्राम। लहसुन पीस के डाल दो आधा किलो के करीब।
गाजर घास, वही वही। और मैं आपको एक मोटी सी बात बताता हूँ, वो याद रखो। जिन जिन पत्तों को गाय नहीं खाती, फिर से सुनो, जिन जिन पत्तों को गाय नहीं खाती और आपके गाँव में उपलब्ध है, वो सब पत्ते पीस के डाल दो इसमें। गाय को खिला के देख लो, खा रही है तो नहीं डालना, नहीं खा रही है तो पीस के डाल देना है। मोटी बात याद रखो। तो तीन चार तरह के पत्ते डाल दिए, थोड़ा लहसुन डाल दिया, थोड़ा मिर्ची डाल दी, बीस लीटर मूत्र में डाल के इसको उबालना है, गर्म करना। उबाल के ठंडा कर लो, ठंडा करके 200 लीटर पानी मिला दो। अब ये दवा तैयार हो गई कीटनाशक। इसको स्प्रे कर दो किसी भी फसल पे। तो 48 घंटे माने दो से तीन दिन में सारे कीट खत्म कर देता है। एक पैसे का खर्चा नहीं होता, बाजार से कुछ नहीं लाना पड़ता। ये हर फसल में काम आता है, गेहूँ में, चावल में, चने में, दाल में, मटर में, गन्ने में, हर तरह की फसल में ये उपयोग हो सकता है। तो कीटनाशक दवा बनाने का आपको मालूम, खाद बनाने का आपको मालूम। अब यूरिया, डीएपी और एंडोसल्फान गांव-गांव से हमें बंद कराना है। चार लाख अस्सी हजार करोड़ रुपए किसानों का बचाना है, दो लाख बत्तीस हजार करोड़ रुपए शहर वालों का बचाना है। ये दोनों मिला दें तो करीब सात आठ लाख करोड़ रुपए देश का हम बचा सकते हैं स्वदेशी आंदोलन की ताकत से। और बाहर से जो इंपोर्ट हो रहा है करीब सात लाख करोड़ का, अगर पक्के स्वदेशी वाले लोग हो जाएँ तो इंपोर्टेड चीजें भी बंद हो सकती हैं, चौदह लाख करोड़ का फायदा। माने इतना बड़ा फायदा हम पूरे देश को दे सकते हैं अपने स्वदेशी आंदोलन और अभियान से। इसलिए स्वदेशी आंदोलन और अभियान को गांव-गांव जाके चलाना है और आपको इसके लिए उस जमाने में लोकमान्य तिलक ने जैसा परिश्रम किया, महात्मा गांधी ने जैसा परिश्रम किया, विपिन चंद्र पाल ने जैसा परिश्रम किया और क्रांतिवीरों ने जैसे परिश्रम किया, वैसा ही परिश्रम आपको करना है। ताकि क्या होगा, जैसे आज हम लोकमान्य तिलक का नाम याद रखते हैं अपने देश के लिए, अपनी सभ्यता के लिए, अपनी आजादी के लिए, वैसे ही आपका नाम आने वाली पीढ़ियाँ याद रखेंगी इस देश के दूसरे स्वदेशी आंदोलन के लिए। ऐसा कहकर मैं आपका आभार व्यक्त करता हूँ। बहुत बहुत आपको धन्यवाद देता हूँ।